नमस्कार दोस्तों, India ab bolega न्यूज चैनल में आप सभी का स्वागत है। भारतीय जनता पार्टी ने हो रहे 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर जौनपुर में चार सीटों पर प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया है और जिनमें एक नाम केराकत विधानसभा क्षेत्र में दिनेश चौधरी को उम्मीदवार बनाया है। आइए जानते हैं दिनेश चौधरी के बारे में। इनका जन्म 4 फरवरी 1961 में गांव छितौना, पोस्ट जलालपुर, जौनपुर में पिता रामनाथ माता चमेला देवी के घर में हुआ। और बात करें इनकी राजनीतिक शुरुआत की तो 2010 में उन्होंने अपनी पत्नी शारदा चौधरी को सपा से जिला पंचायत सदस्य बनवाया, फिर उन्हें जिला पंचायत अध्यक्ष बनवाया। इसके बाद जब उन्होंने सपा छोड़कर 2016 में भाजपा की सदस्यता ग्रहण की तो भाजपा ने उन्हें 2017 में केराकत विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने का अवसर दिया और उन्हें सफलता भी मिली। केराकत विधानसभा सुरक्षित सीट पर 2017 के विधानसभा चुनाव में भाजपा के दिनेश चौधरी ने सपा के संजय सरोज को लगभग 15,000 मतों से हराकर विधानसभा में पहुंचे थे। इसके पूर्व 2012 में सपा के गुलाब चंद्र सरोज बसपा की विजय लक्ष्मी को लगभग 10,000 मतों से हराकर जीत दर्ज की थी। अब देखना यह है कि 2022 के चुनाव में केराकत विधानसभा में क्या होता है और ये सीट किसकी झोली में जाता है। आपका क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।